Hello friends, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं rashtriya madhyamik shiksha abhiyan यानी कि RMSA। इससे पहले हमने यहाँ पे SSA पढ़ा था, UEE पढ़ा था। अगर आपने वो वाला वीडियो सब नहीं देखा तो देख लीजिए, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। वो सब भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और साथ में एक और क्वेश्चन आता है right to education act 2009, तो वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख लीजिएगा। तो इसमें लिखा हुआ है, rashtriya madhyamik shiksha abhiyan माध्यमिक शिक्षा के विकास के लिए शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार की एक केंद्र प्रायोजित योजना है। इसे मार्च 2009 में प्रारंभ किया गया। इस योजना का कार्यान्वयन 2009 से 10 में 10 से शुरू हुआ। देश में प्रारंभिक शिक्षा की उन्नति के बाद माध्यमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण का कार्य निर्धारित किया गया। राष्ट्रीय स्तर पर केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड कैब जिसको हम बोलते हैं ने 2005 में इसकी अनुशंसा की। साथ ही इससे इसमें शैक्षिक व सह शैक्षिक गतिविधियों की गुणवत्ता की भी बात की गई। 15 अगस्त 2007 को प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह अपने भाषण में माध्यमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण का लक्ष्य निर्धारित किया। वर्ष 2009 में RMSA लागू किया गया। सर्व शिक्षा अभियान 6 से 14 वर्ष तक के बालकों के लिए तथा RMSA 14 से 18 वर्ष तक के बालकों के लिए। उसके बाद इसके क्या-क्या उद्देश्य थे? सभी तक माध्यमिक शिक्षा की पहुंच बढ़ाना, हर 5 किलोमीटर की दूरी पर एक माध्यमिक और 7 से 10 किलोमीटर की दूरी पर उच्च माध्यमिक विद्यालय की स्थापना करना, सभी माध्यमिक विद्यालयों को निर्धा-, निर्धारित मानदंडों के अनुरूप बनाना, माध्यमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना, लिंग, सामाजिक, आर्थिक और विकलांगता की बाधाओं को दूर करना, अगले 5 वर्षों में माध्यमिक स्तर पर नामांकन दर बढ़ाकर 90% और उच्चतर माध्यमिक स्तर पर 75% करना, प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करने वाली सभी विद्यार्थियों का नामांकन 2017 तक माध्यमिक विद्यालयों में करना, 2020 तक सभी विद्यार्थियों को विद्यालय में प्रतिधारण कर, करके उनकी माध्यमिक शिक्षा पूर्ण करवाना। उसके बाद योजना के तहत प्रदान की जाने वाली महत्वपूर्ण भौतिक सुविधाएं क्या-क्या थी? पहला तो है अतिरिक्त कक्षा कक्ष, प्रयोगशाला, पुस्तकालय, कला कक्ष, शौचालय, पीने का पानी, दूर दराज के क्षेत्रों में शिक्षकों के लिए आवासीय छात्रावास। उसके बाद है माध्यमिक शिक्षा के लिए योजना कौन-कौन सी बनाई गई थी? निजी क्षेत्र की भागीदारी, school and NGO, उसके बाद विशेष जरूरतों वाले बच्चों के लिए योजना, इसको हम CWSN बोलते हैं। वित्तीय साझेदारी इसमें देख सकते हैं कितना था, केंद्र इसमें 75% देगा, राज्य 25%। उसके बाद फिर पूर्वोत्तर राज्यों में 90-10, 2016 को केंद्र तथा राज्य का परसेंट था 60 और 40। उसके बाद वर्तमान में 12वीं योजना के अनुसार 50-50 हो गया।
उसके बाद इसमें लिखा हुआ रमसा प्रशासनिक परिषद अध्यक्ष होते हैं इसके मानव संसाधन विकास मंत्री भारत सरकार और उपाध्यक्ष होते हैं सचिव school शिक्षा एवं साक्षरता विभाग। इसमें देख सकते हैं सब कुछ छोटा छोटा पॉइंट्स है, इसको भी आप लिख देंगे तो आपको अच्छा नंबर मिल सकता है। उसके बाद इसमें लिखा हुआ शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए उठाया गया कदम। पहला तो विद्यार्थी शिक्षक अनुपात को कम करने के लिए अतिरिक्त शिक्षकों की नियुक्ति, विज्ञान, गणित और अंग्रेजी शिक्षा पर ध्यान, विज्ञान प्रयोगशालाओं के विकास पर ध्यान दिया गया, आईसीटी आधारित शिक्षा, प्राचार्य और शिक्षकों के लिए सेवा प्रशिक्षक कार्यक्रम प्रारंभ किए गए, प्रधानाचार्यों के लिए नेतृत्व और व्यावसायिक विकास कार्यक्रम आरंभ किए गए, गरीब कमजोर विद्यार्थियों के लिए उपचारात्मक शिक्षण की व्यवस्था की गई, पाठ्यचर्या में सुधार किया जाए। उसके बाद इसमें उपलब्धियां देखेंगे 2015 से 16 तक की। इस योजना के तहत पैंतीस हज़ार तीन सौ उनचालीस मौजूदा विद्यालयों को सुदृढ़ करने की स्वीकृति दी गई। ग्यारह हज़ार पाँच सौ सतहत्तर नए माध्यमिक विद्यालयों के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से दस हज़ार बयासी बनकर तैयार हो गए। बावन हज़ार सात सौ पचास अतिरिक्त कक्षा कक्ष के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से बीस हज़ार आठ सौ उनचालीस बनकर तैयार हो गए। पच्चीस हज़ार नौ सौ अड़तालीस विज्ञान प्रयोगशालाओं के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से दस हज़ार एक सौ सात बनकर तैयार हो गए। इक्कीस हज़ार आठ सौ चौंसठ कंप्यूटर कक्षा कक्ष के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से छः हज़ार नौ सौ बीस बनकर तैयार हो गए। सत्ताईस हज़ार चार सौ अट्ठाईस पुस्तकालयों के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से दस हज़ार एक सौ तैंतीस बनकर तैयार हो गए हैं। बारह हज़ार तीन सौ सत्ताईस पीने के पानी की सुविधाओं के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से सात हज़ार छियानवे पूर्ण हो गए हैं। उन्नीस हज़ार पाँच सौ दस शौचालय के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से पाँच हज़ार नौ सौ पचहत्तर पूर्ण हो गए हैं। पाँच हज़ार चार सौ आठ आवासीय कक्ष के निर्माण को स्वीकृति दी गई, जिनमें से छः सौ तेईस पूर्ण हो गए हैं। माध्यमिक विद्यालयों के लिए एक सौ पाँच हज़ार सात सौ बाईस शिक्षक स्वीकृत किए गए, जिनमें से छियालीस हज़ार एक सौ बीस शिक्षकों की नियुक्ति कर दी गई है। माध्यमिक शिक्षा के लिए योजना बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए? राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की शुरुआत के बाद से नौवीं योजना अवधि के तहत माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय प्रणालियों की संरचना और संगठन में कोई बड़ा परिवर्तन नहीं हुआ है।
इस योजना में विभिन्न असमानताओं को कम करने, व्यावसायिक और योजना रोजगारोन्मुखी पाठ्यक्रमों को महत्व देते हुए पाठ्यक्रम को नवीनीकृत करने पर ध्यान केंद्रित किया गया था। यह मुफ्त शिक्षण प्रणाली, शिक्षक प्रशिक्षण और आईसीटी की विस्तार और विविधता को भी महत्व देता है। लड़कियों के लिए मुफ्त शिक्षा और छात्रावास की सुविधा और विकलांग बच्चों के लिए एकीकृत शिक्षा आदि को स्पष्ट किया गया। उसके बाद है निजी क्षेत्र की भागीदारी। गैर सरकारी संगठनों यानी कि एनजीओ सहित निजी क्षेत्र की भागीदारी में वृद्धि हुई। वर्तमान में ये निजी क्षेत्र लगभग इक्यावन परसेंट माध्यमिक विद्यालयों और अट्ठावन परसेंट उच्च माध्यमिक विद्यालयों को प्रबंध करते हैं। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए योजना यानी कि सी डब्ल्यू एस एन विकलांग व्यक्ति अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के अधिनियम के साथ सी डब्ल्यू एस एन के लिए शिक्षा को एक प्रोत्साहन मिला। यह अधिनियम कुछ सरकारों और अधिकारियों को इन बच्चों के लिए शिक्षा के लिए मुफ्त पहुंच, कुछ उद्देश्यों के लिए आवंटित भूमि, परिवहन में गैर भेदभाव, अनुसंधान करने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन आदि के प्रावधान के लिए सौंपता है। इस योजना में इन बच्चों के लिए शिक्षकों के व्यवहार में बदलाव और क्षमता निर्माण के कार्यक्रम भी शुरू किए गए हैं। उसके बाद ये वाला इम्पोर्टेंट काफ़ी बार पूछता है, फोर मेजर हेड्स क्या हैं? तो चार प्रमुख शीर्ष। पहला है गुणवत्ता में सुधार। school में विज्ञान प्रयोगशालाओं, पर्यावरण शिक्षा योग को बढ़ावा देने के साथ साथ जनसंख्या शिक्षा परियोजना, अंतर्राष्ट्रीय गणित और विज्ञान ओलंपियाड की केंद्र प्रायोजित योजनाओं का प्रचार प्रसार हुआ। राज्य सरकारें शिक्षकों के लिए सेवाकालीन प्रशिक्षण प्रदान करती है और बुनियादी ढांचा और अनुसंधान इनपुट प्रदान करती है। उसके बाद है ICT information communication technologies. ICT में कंप्यूटर शिक्षा और स्कूलों में कक्षा और शैक्षिक प्रौद्योगिकी जैसी केंद्र प्रायोजित योजना शामिल है जो छात्र को सूचना प्रौद्योगिकी आईटी से परिचित कराती है। आज की दुनिया में आईटी की मांग बढ़ने के कारण इसे एक प्रमुख महत्व दिया जाता है। फिर है पहुंच और क्षमता। RMSA न केवल विशेष फोकस समूहों के लिए माध्यमिक शिक्षा प्रदान करने पर जोर देता है, जिसमें अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति समूह, अल्पसंख्यक लड़कियां और सी डब्ल्यू एस एन बच्चे शामिल हैं, बल्कि यह माध्यमिक स्तर पर सामाजिक, आर्थिक और लिंग पृष्ठभूमि में मौजूदा असमानताओं को दूर करने पर भी महत्व देता है। उन्हें कमजोर समूह कहा जाता है।
उसके बाद है विकलांग बच्चों के लिए एकीकृत शिक्षा यानी कि IEDC। मानसिक और शारीरिक रूप से वंचित बच्चों की ज़रूरतों को पूरा करने के मामले में विस्तार लाने के लिए समावेशी शिक्षा, जिसको हम इंक्लूसिव एजुकेशन बोलते हैं, पर प्रकाश डाला गया है। यह योजना एक अलग केंद्र प्रायोजित योजना बनी हुई है। इसमें प्रारंभिक हस्तक्षेप के लिए एकीकृत बाल विकास सेवाओं के साथ अभिसरण के लिए कई घटक शामिल हैं। प्राथमिक स्तर पर विशेष समूह के लिए SSA और विशेष school. इसमें देखेंगे प्रगति यानी कि प्रोग्रेस। माध्यमिक शिक्षा की मांग में वृद्धि हुई है, लेकिन स्कूलों की संख्या में वृद्धि के बावजूद उनका भौगोलिक वितरण असमान है। Gender गैप कम हुआ है। दसवीं योजना में सभी स्तरों पर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पर ध्यान दिया गया है। विघटन डिसइंटीग्रेशन 2018 में राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के साथ साथ सर्व शिक्षा अभियान और शिक्षक शिक्षा पर केंद्र प्रायोजित योजना CSSTE को समग्र शिक्षा अभियान बनाने के लिए विघटित विघटित कर दिया गया था। तो यही था आज के हमारे वीडियो में RMSA के बारे में पूरी जानकारी। तो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में आपको कुछ अलग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.